हेलो फ्रेंड्स, आप में से बहुत जना अभी Pregnancy के लिए ट्राई कर रहे हैं तो Ovulation के दौरान भी रिलेशन में रह रहे हैं, लेकिन Ovulation के एक दिन, दो दिन, तीन दिन, चार दिन के बाद अगर आपको Pregnancy जैसे सिम्टम्स नज़र आ रहे हैं, जैसे कि ब्रेस्ट में टेंडरनेस या फिर आपको नॉजियस फील हो रहा है या फिर आपको हेडेक हो रहा है, तो अक्सर आप लोग मुझे ये सवाल पूछते हैं कि मैम क्या ये Pregnancy हो सकता है और आखिर में क्या मैं pregnant हो सकती हूँ। तो आज की इस वीडियो में हम इसी सवालों के बारे में बात करेंगे। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Anuradha, a health care professional, और आप देख रहे हैं Anuradha Care channel. तो अगर आपका Ovulation के एक दिन, दो दिन, तीन दिन, चार दिन के बाद Pregnancy जैसे सिम्टम्स नज़र आ रहा है तो इसका क्या मतलब है, क्या ये Pregnancy हो सकता है? तो इसका जो आंसर है वो बहुत ही डिप्लोमेटिक है, ये हाँ भी हो सकता है या फिर नहीं भी हो सकता है। ऐसा मैं क्यों बोल रही हूँ ये जानने के लिए आपको Ovulation से लेकर Implantation तक का सफ़र को जानना पड़ेगा। अगर आपका पीरियड रेगुलर है, यानी कि 28 दिन से लेकर 32 डेज़ में आपका पीरियड्स आता है, तो आपका जो Ovulation है वह 14, 15 या फिर 16 डे को हो जाएगा। अगर आप इस समय रिलेशन में रहते हैं तो आपका जो एग रिलीज हुआ होगा Ovulation के दौरान वो फर्टिलाइज होगा और फर्टिलाइजेशन होने के बाद वो जो फर्टिलाइज्ड एम्ब्रियो है वो डिवाइड होते रहेगा। वो डिवाइड होने के बाद फैलोपियन ट्यूब से आकर आपका जो यूटरस है वहाँ पर इम्प्लांट होगा, जिसको कि हम Implantation बोलते हैं। सो, ये जितने भी सारे प्रोसेस हो रहा है, यानी कि Ovulation या फिर फर्टिलाइजेशन या फिर फैलोपियन के ट्यूब के थ्रू जब आपका फर्टिलाइज्ड एम्ब्रियो आ रहा होगा, तब तक आपका बॉडी को ये पता ही नहीं चलता है कि आपको pregnant है या नहीं, क्योंकि जब तक आपका जो फर्टिलाइज्ड एम्ब्रियो वो यूटरस में जाकर इम्प्लांट नहीं हो जाता है तब तक आपका बॉडी को ये पता ही नहीं चलता है कि आप pregnant है या नहीं, क्योंकि Pregnancy Implantation के बाद ही शुरू होता है। और Ovulation से लेकर Implantation तक मिनिमम छः दिन या फिर मैक्सिमम बारह दिन लग सकता है। सो, इसीलिए Ovulation के एक दिन बाद, दो दिन बाद, चार दिन, पाँच दिन के बाद अगर आपको Pregnancy का सिम्टम्स नज़र आ रहे हैं तो ये Pregnancy नहीं हो सकता है, या फिर हो भी सकता है लेकिन अभी तक आपके बॉडी को ये पता नहीं है कि आप pregnant है या नहीं। ये जितने भी सारे सिम्टम्स आपको नज़र आ रहे हैं जो कि Pregnancy के रिलेट करते हैं, ये जो सारे सिम्टम्स है वो प्रोजेस्टेरोन के वजह से हो सकता है, क्योंकि Ovulation के दौरान आपका जो प्रोजेस्टेरोन का लेवल है वो इंक्रीज होता है। सो, अगर प्रोजेस्टेरोन का लेवल इंक्रीज रहता है तो आपको सोर ब्रेस्ट या फिर नॉजियासियस या फिर हेडेक जैसे जो सिम्टम्स है वो नज़र आ सकते हैं। लेकिन जब Implantation का प्रोसेस ख़त्म हो जाता है तब आपके शरीर में और एक हार्मोन डेवलप होना शुरू होता है, वो है एच सी जी हार्मोन, यानी कि human chorionic gonadotropin hormone. Pregnancy के जितने भी सारे सिम्टम्स होते हैं वो एच सी जी हार्मोन के वजह से ही नज़र आते हैं। इसके अलावा जब आप कंसीव कर लेते हैं तो आपका एस्ट्रोजन का लेवल भी अप होता है, आपका प्रोजेस्टेरोन लेवल का भी अप होता है और साथ ही साथ आपका एचसीजी हार्मोन भी प्रोड्यूस होना शुरू हो जाता है। सो इन सारे हार्मोन के वजह से आपको Pregnancy का लक्षण दिखने शुरू हो जाते हैं। सो, अगर Ovulation के एक दिन बाद, दो दिन बाद, तीन दिन बाद, चार दिन के बाद ये Pregnancy जैसे सिम्टम्स आपको नज़र आ रहे हैं तो क्या आप pregnant है? इसका आंसर येस भी हो सकता है, इसका आंसर नहीं भी हो सकता है। लेकिन अगर Ovulation के आठ दिन के बाद, दस दिन के बाद आपको ये सारे लक्षण दिखाई दे रहे हैं तो मोस्ट प्रोबेबली आप pregnant है। लेकिन आपको इतना ज़्यादा सोचना नहीं है, क्योंकि अगर आपने कंसीव किए हैं तो आपका पीरियड मिस हो जाएगा। अगर आपका पीरियड मिस हो जाता है तो उसका छः सात दिन के बाद आपको एक प्रेगनेंसी टेस्ट करना होगा, जो कि आप आसानी से घर में कर सकते हैं प्रेगनेंसी किट में। अगर प्रेगनेंसी किट में आपका दो पिंक लाइन आता है तो आप pregnant हो गए हैं। सो मैं, मैं उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको ज़रूर मदद करेगा ये जानने में कि Pregnancy का लक्षण आखिर कब से दिखना शुरू होता है और Ovulation के बाद जो सारे सिम्टम्स होते हैं Pregnancy जैसे, उसका क्या मतलब है। सो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा और साथ ही साथ दूसरों के साथ भी शेयर कीजिएगा। सो और एक नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ फिर मिलती हूँ, तब तक के लिए stay healthy and stay happy.